Let's do question number first of exercise 5D that is fraction. Question number first is define like and unlike fraction and give five examples of each. अब like fraction क्या होती है और unlike fraction क्या होती है यह बताने है. तो like fraction होती है हमारी देखिए like fraction होती है जिसका denominator denominator हमें पता है कि A upon B है तो B क्या है? denominator है तो जिसका denominator same होता है सारी fractions का तो वो क्या होती है like fractions होती है तो fractions इसकी definition है fractions having same denominator same denominator are set to be set to be like fractions वो हमारी like fractions होती है for example 5 examples देने है like 3 upon 17 4 upon 17 11 upon 17 13 upon 17 14 upon 17 अब देखिए सब के नीचे 17 आ रहा है सब का denominator same है तो ये क्या होगई हमारी like fraction अब इसी तरीके से unlike fraction क्या होती है like fraction का उल्टा अब like fraction में होता था denominator same तो अनलाइक क्या होगा जिसका denominator same ना हो तो fractions having different different denominators different denominators denominators अब अब गजाउ अब गा है to be unlike fractions अब गा है 하지 अबकर डांब आईकर to yourself अब बखनों upon 29 40 upon 47 and 13 upon 79 यह देखें सबके डिनॉमिनेटर सेम नहीं है एक के भी डिनॉमिनेटर सेम नहीं है तो वो क्या हो गही हमारी अलाइक फ्रैक्शन हो गही है अंसर अब इन सबको हमें लाइक फ्रैक्शन में चेंज करना है तो सारी फ्रैक्शन लिख लेते हैं पहले हम अपनी 3 upon 5 and 7 upon 10 3 upon 5 7 upon 10 और है 8 upon 15 8 upon 15 and 11 upon 30 अब इन सबको लाइक फ्रैक्शन में चेंज करना है लाइक फ्रैक्शन तब ही होगी जब सबके डिनॉमिनेटर सेम होंगे तो कैसे करेंगे यह ध्यान से सुनिएगा यह बहुत इंपोर्टन स्टेप है जो आगे ही भी आपकी classes में यूज आएगा क्या करेंगे हम इन सबके डिनॉमिनेटर लेंगे और सबका LCM निकालेंगे तो हमने 5, 10, 15 and 30 हम पहले सीख चुके हैं LCM निकालना अगर आपने नहीं देखा हो वो चाप्टर मेरा LCM वाला तो वो प्लीस पहले जरूर देखें अब देखिए एक साथ LCM निकाल लेंगे तो हमारा 5 से सारे numbers डिवाइड होते हैं 5, 2s are 10, 5, 3s are 15 and 5, 6 are 30 देखिए इस 5 से इन सब numbers को डिवाइड किया 5, 1s are 5, 5, 2s are 10, 5, 3s are 15, 5, 6 are 30 अब ऐसा कौन सा number है जिससे डिवाइड कर सकते हैं तो देखिए 2 से 2 भी डिवाइड होता है और 6 भी तो पहले 2 ले लेंगे तो 1 as it is 2, 1s are 2, 3 as it is क्योंकि 3, 2 से डिवाइड नहीं होता है और 2, 3s are 6 अब देखिए दोनों number 3, 3 बज गए है तो हम 3 से डिवाइड कर देगे तो दोनों 1 as it is, 3, 1s are 3, 3, 1s are 3 तो अब हमारा LCM क्या जाएगा देखिए LCM आ गया हमारा जो ये तीनों numbers हैं इसको आपस में multiply कर देगे तो 5 multiplied by 2 multiplied by 3 तो ये कितना गया 5, 2 is a 10, 10, 3 is a 30 तो इसका मतलब हुआ कि like fraction बनाने के लिए हमारे सारे denominators 30 होने चाहिए तो देखिए ये तो denominator 30 है अब इन तीनों को भी हमें denominator को 30 बनाना होगा तो कैसे बनाएंगे देखिए मैंने 3 upon 5 लिख दिया यहाँ पे 7 upon 10 लिख दिया यहाँ पे 8 upon 15 लिख दिया राइट और 11 upon 30 तो थाई 11 upon 30 को कुछ नहीं करना क्योंकि उसका already denominator 30 है अब 3 upon 5 के case में देखिए denominator जो 5 है 5 को हमें 30 बनाना है तो इसका मतलब हम 5 को किस से multiply करें कि 30 बन जाए तो obviously 6 है तो हम उस 6 से उपर नीचे multiply करतेंगे तो 3 multiplied by 6 5 multiplied by 6 हमेशा दिहान रखेगा जो ये number आया उसी number से उपर और नीचे multiply करेंगे तो याया ये होता है like fraction बनाने का तरीका 6 3s are 18 and 5 6 are 30 अब देखिए इसका भी denominator हमारा 30 आगया अब इसी तरीके से 7 upon 10 है तो 7 upon 10 के case में 10 को हम किस से multiply करें कि 30 आजे obviously 3 से तो हमने 3 से उपर नीचे multiply कर दिया तो ये कितना आगया 7 3s are 21 upon 3 10s are 30 अब इसी तरीके से 15 देखिए 15 को किस से multiply करूँ कि 30 आजे 2 से तो हमने उपर नीचे 2 से multiply कर दिया तो ये आगया 8 to the 16 upon 15 to the 30 और 11 upon 30 का तो अल्रेडी 30 था ही तो हमारी like fractions क्या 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 आगें आप चाहें तो इसको 11 upon 30 को 1 से multiply करके दिखा सकते है 11 upon 30 ही आजाएगा तो ये आगया हमारा answer